हेलो फ्रेंड्स, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ।
विंटर स्पेशल लहसुन पत्ते के healthy और tasty चीले। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। lahsunpattekechile बनाने के लिए मैंने लिया है 250 ग्राम लहसुन के पत्ते। ये पत्ते ज़्यादातर सर्दियों के मौसम में पाए जाते हैं, इसीलिए सर्दियों के मौसम में इस चीले को ज़्यादा खाया जाता है। तो यहाँ मैंने पत्तों को अच्छी तरह से धोकर इन्हें काट लिया है। इनके साथ मैंने यहाँ पर एक कटोरी चावल लिया है, जिसे मैंने पाँच घंटे पहले भिगा कर रख दिया था। साथ में लिया है एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक कटोरी हरा धनिया और पाँच छः हरी मिर्च। इन्हें मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। हमें लहसुन पत्ते के साथ इन सारी चीज़ों को पीसना है। सबसे पहले हम मिक्सर जार में अदरक और हरी मिर्ची डालेंगे। इसके बाद हम इसमें भीगे हुए चावल ऐड करेंगे। साथ में डालेंगे लहसुन के पत्ते और हरा धनिया। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पेस्ट बनकर तैयार है। इसके बाद हम इस पेस्ट में ऐड करेंगे एक कटोरी चावल का आटा। साथ ही इसमें जाएगा चार चम्मच गेहूँ का आटा। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बैटर काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, इसलिए मैं इसमें ऐड करूँगी एक कटोरी पानी। पानी डालने के बाद हम इसे फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस बैटर को ना ज़्यादा पतला करना है और ना ज़्यादा गाढ़ा। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है, बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब हम इस बैटर में डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। नमक और मिर्ची को हम इस बैटर में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमारा चीले का बैटर बनकर तैयार हो गया है। चलिए अब हम चीले बनाएँगे। चीले बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक तवे को गर्म करने रखा है। इसमें मैं डालूँगी दो चम्मच ऑयल। इसके बाद हम एक ब्रश से तवे में इस तेल को अच्छी तरह से फैला देंगे। तेल हल्का गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चीले का बैटर और इसे हल्के हल्के हाथों से घुमाते हुए इसका एक चीला बना लेंगे। इसे हल्के हाथों से ही घुमाना पड़ता है, वरना चीला फट सकता है। अब हम इस चीले को एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ढककर पकाएँगे। एक मिनट बाद हम इसका ढक्कन हटा देंगे। चीला ऊपर से सूख गया है। अब हम ब्रश से थोड़ा-थोड़ा तेल इस चीले के ऊपर फैलाकर लगा देंगे। तो यहाँ पर चीला एक तरफ से पक गया है। ये देखिए कितने आसानी से निकल रहा है चीला। इसे अब हम पलट के दूसरी तरफ से भी पका लेंगे। फ्रेंड्स, ठंड के मौसम में ये चीले बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। लहसुन के पत्ते गर्म होते हैं, इसलिए ठंड के मौसम में इसके चीले खाने से हमारा शरीर गर्म रहता है और ये हमें ठंड से भी बचाते हैं। इसलिए सर्दियों के मौसम में इन चीलों को हमें दो से तीन बार ज़रूर खाना चाहिए। तो यहाँ हमारा चीला बनकर तैयार हो गया है। इसे अब हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह बाकी चीलों को भी हम बना लेंगे।
तो यहाँ मैंने Lahsun Patte ke Cheele बना लिए हैं। इसे मैं अब सर्व करूँगी टमाटर की चटनी के साथ। आप इसे अपनी मनपसंद सब्जी के साथ भी खा सकते हैं। बच्चे तो इन्हें ऐसे ही खा लेते हैं, उन्हें सब्जी या चटनी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी रेसिपी?
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।